Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो व्यूअर्स, आप सभी को पता है आज हमारा बहुत स्पेशल डे है। आज है हमारा इलेवन इलेवन पोर्टल, जो बहुत बहुत ज़्यादा पावरफुल पोर्टल है। और अगर आप एक्चुअली में पूरे शिद्दत से, पूरे दिल से कुछ मांगना चाहते हैं डिवाइन से, यूनिवर्स से, तो डेफिनेटली फॉर श्योर आप आज ज़रूर से मांगिएगा। आज ज़रूर से आप मैनिफेस्ट कीजिएगा। और शाम को जब ग्यारह ग्यारह ही घड़ी में बज रहे हो, चाहे तो आप अलार्म लगा लीजिएगा इलेवन इलेवन का, एंड उस वक्त पे आप ज़रूर से मैनिफेस्ट कीजिएगा। आपकी इच्छा फुलफिल ज़रूर से होगी और उसको लेकर आपको अपना माइंड एकदम पॉजिटिव बनाए रखना होगा, अपने आप को पॉजिटिव रखना होगा। थोड़े बहुत उसके अलग भी एफर्ट्स यहाँ पर चाहिए होंगे, लेकिन गारंटी इस चीज़ की होगी कि आप जो चीज़ों के लिए एफर्ट्स यहाँ पर डालोगे, मेहनत करोगे, वो डेफिनेटली आपको मिलकर रहेगा। तो आज के दिन ज़रूर से ग्यारह ग्यारह बजे आप जो चाहते हो, जो मैनिफेस्ट करना चाहते हो, आप उसे ज़रूर से कीजिएगा। और हो सके तो आज के दिन आप ग्यारह ग्यारह पर वाटर टेक्निक ज़रूर से कर लीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले वाटर टेक्निक कर लीजिएगा एंड then उसके बाद आप जो भी अपना मैनिफेस्टेशंस का टूल और टेक्निक यूज़ करते हैं वो कर लीजिएगा। क्या करना है, कैसे करना है, वो सभी चीज़ें मैं आपको अंत में यहाँ पर रीडिंग में बताऊंगी, तो अंत तक रीडिंग में बने रहिएगा। सबसे पहले मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ जिस पर्सन के लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं, इनके ऊपर इस इलेवन इलेवन पोर्टल का क्या इफेक्ट पड़ रहा है, इनकी एनर्जीज, इनके इमोशंस पर इस पोर्टल का क्या कोई असर पड़ रहा है या नहीं, इस चीज़ को इस रीडिंग में देखेंगे। डीप इनसाइड क्या कुछ इनके मन में है, ये सभी चीज़ें देखी जाएंगी। लेकिन उससे पहले व्यूअर्स, इतना कुछ यहाँ पर देखने जा रहे हैं, इतना कुछ आपको यहाँ पर एक ही रीडिंग में मिलने जा रहा है, तो डेफिनेटली फॉर श्योर भाई सब्सक्राइब तो करना पड़ेगा, बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करना पड़ेगा आपको, अगर आप इसी तरह से अपने पार्टनर के रिगार्ड कोई नई जानकारी जानना चाहते हैं, नई टूल्स और टेक्निक्स के बारे में जानना चाहते हैं, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। बैक टू द रीडिंग, देखिए आपको क्या करना है, आपको ध्यान रखना है रीडिंग के दौरान कि आप मैक्सिमम फोकस अपना अपने पार्टनर के ऊपर बनाएंगे। हो सके तो उनका और अपना नाम आप मन ही मन में तीन से लेकर पाँच बार ज़रूर से ले लेंगे। कलेक्टिव और एक जनरल रीडिंग होगी, इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना होगा। एंड इवन एक टाइमलेस रीडिंग तो होगी व्यूअर्स, तो इन सभी चीज़ों का ध्यान आपको रखना है। तो चलिए जी, सबसे पहले मैं देख रही हूँ इस इलेवन इलेवन पोर्टल का इफेक्ट आपके पार्टनर की एनर्जीज पर, इनके स्टेट ऑफ माइंड पर, आपको लेकर और आपसे जुड़े हुए रिश्ते को लेकर क्या पड़ रहा है। पहला आपका बहुत स्पीड से आया है मिस्टेक। गाइड कीजिए बताइए, स्पिरिट गाइड डिवाइन मुझे गाइड कीजिए बताइए, मेरे व्यूअर्स के पर्सन की एनर्जीज, इनके इमोशंस पर इस इलेवन इलेवन पोर्टल का क्या असर पड़ रहा है। स्पिरिट गाइड डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए। काफ़ी सारे कार्ड्स हैं, लेट्स चेक.
तो सबसे पहले है आपका मिस्टिक, प्रीस्ट, क्वीन, जज and bottom is prince. Okay, guide कीजिए universe, please divine, please archangels, please holy angels, please spirit guide, guide कीजिए और बताइए व्यूअर्स के पर्सन की एनर्जीज, इनके इमोशंस पर, व्यूअर्स को लेकर, व्यूअर्स से जुड़े हुए कनेक्शन को लेकर क्या असर पड़ रहा है, किस एनर्जी, किस स्टेट ऑफ माइंड में ये पर्सन है। स्पिरिट गाइड प्लीज़ डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए मिस्टिक को लेकर व्यूअर्स के पर्सन की एनर्जीज, इनके स्टेट ऑफ माइंड को बताइए, डिवाइन गाइड कीजिए। तो सबसे पहले है आपका understanding, trust, integrations, transformations and bottom is no thinkingness. ठीक है, तो एक एनर्जी मैं यहाँ पर नोटिस कर पाई हूँ इस पर्सन की कि जैसे ये अभी तक बहुत सारी चीज़ों को लेकर अपना घमंड दिखाते थे, काफ़ी ज़्यादा ईगोइस्टिक पर्सन ये थे ना, इस वक्त में इनकी एनर्जीज में मुझे ईगो नज़र नहीं आ रहा है। एक चीज़ मैं यहाँ पर नोटिस कर पाई हूँ। सबसे पहले राशियों की बात कर ली जाए, जैसे यहाँ पे आपका वाटर एलिमेंट है, Cancer, Pisces and Scorpio. Scorpio काफ़ी स्ट्रांग में है, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि आपका टॉरस हो गया व्यूअर्स, एंड ये आपका सजिटेरियस है। नंबर्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे 14, 5, 13, 4 ये मुझे इंपॉर्टेंट दिखे। एंड मंथ की बात करी जाए तो अप्रैल एंड मई, ये मंथ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हालांकि tarot से क्लैरिफिकेशंस के लिए कार्ड्स निकाले जाएंगे तो डिस्कस सभी चीज़ें करी जाएंगी, इसीलिए बार-बार बोल रही हूँ अंत तक रीडिंग में बने रहिएगा। मैं आपको कभी भी किसी भी वक्त में आपको कैसे आज की रात मैनिफेस्टेशन करना है, इवन आज की रात क्या, आप इस पूरे मंथ में, नवंबर मंथ में आप इस टेक्निक को कंटिन्यूसली पूरी शिद्दत, पूरी ईमानदारी, पूरी ऑनेस्टी के साथ करेंगे तो आप अपनी ज़िंदगी में अपनी उस इच्छा को, उस विश को फुलफिल ज़रूर से कर पाएंगे। तो पहले बात कर लेते हैं इनकी एनर्जीज़ की। देखिए, कहीं ना कहीं मुझे इनकी ऐसी एनर्जी दिख रही है जैसे ये पर्सन आपको ढूंढ रहे हैं। तो ढूंढ रहे हैं, it means ये चीज़ें साफ-साफ जाहिर हो रही हैं कि अब आपके बारे में इन्हें कुछ खास नॉलेज नहीं मिल पा रही है जैसे पहले मिला करती थी। आप किस एनर्जी में हो, इनको लेकर क्या सोचते हो, इनको लेकर क्या फील करते हो, इन सभी चीज़ों को लेकर एक क्यूरियोसिटी इस इंसान के दिल में इस लेवल पर चल रही है जिसके चलते ये पर्सन आपको सुलझाना चाह रहे हैं, आपके बारे में जानकारी जानना चाह रहे हैं, बटोरना चाह रहे हैं। लेकिन मेरे अधिकतर व्यूअर्स ने अपने आप को पूरी तरह से यहाँ पर गायब कर लिया है या अपना फोकस आपने चेंज कर लिया है, जिसके चलते आपकी जो ऊर्जा इन तक पहुँचती थी, एक नीडीनेस, एक ज़रूरत, वो कहीं ना कहीं इन्हें नहीं फील हो पा रही है। और यही चीज़ें इस इंसान को व्यूअर्स ये अपने आप से समझा रही हैं कि आप इनसे बहुत दूर जा चुके हो, आपने अपने आप को अपने आप से इनसे दूर कर लिया, अब इन्हें आपको दूर करने की ज़रूरत नहीं है, नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपने वो काम खुद से कर लिया। खुद का करा हुआ काम और इनके करे हुए काम के बीच में काफ़ी ज़्यादा अंतर है। आप इस चीज़ को समझिएगा क्यों ये इस चीज़ को ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं। जब ये चीज़ें ये खुद करते हैं तो कहीं ना कहीं इनका वो ईगो यहाँ पर बूस्ट होता है, सेटिस्फाई होता था। लेकिन ये चीज़ें जब आपने करी तो वो चीज़ें इनकी साइड आपकी तरफ से रिजेक्शंस या फिर आपकी तरफ से कि ये एकदम परफेक्ट इंसान नहीं है, उस कैटेगरी से आपने इन्हें निकाल कर बाहर फेंक दिया। तो इसी रीज़न के चलते इस सोच और उस सोच में इन्हें काफ़ी फ़र्क जो समझ में आ रहा है या ये जो फ़र्क कर पा रहे हैं उस चीज़ की वजह से ये पर्सन अपने आप को एक ऐसे पिंजरे में, एक ऐसे जाल में फंसा हुआ पा रहे हैं जो शायद काफ़ी वक्त से आपके लिए बनाया जा रहा था, बनाया गया था, या फिर काफ़ी वक्त से आप उसमें रह भी रहे थे क्योंकि आप अपनी ऊर्जा इन तक पहुंचा रहे थे। तो वो ऊर्जा जितना ज़्यादा ये पर्सन आपकी महसूस नहीं कर पा रहे हैं उतना समझ पा रहे हैं आप इनसे अपने आप को दूर कर चुके हो। उसके अलग यहाँ पर एक और चीज़ व्यूअर्स बहुत ज़्यादा इस इंसान को तोड़ रही है, या यूँ कहो तो इस इंसान को यहाँ पर आपका इनकी ज़िंदगी में क्या महत्व है, आप किस तरह के इंसान हो, इन सभी चीज़ों की इन्हें अच्छी खासी नॉलेज या ज्ञान दे रही है। सबसे पहली चीज़, आप एक ऐसे पर्सन हो जो इसकी सोल जो है वो प्योर है, जो किसी का बुरा नहीं चाहती है, किसी का गलत नहीं चाहती है, बस वो एक चीज़ की भूखी है, प्यार की, भरोसे की। हो सकता है मेरे कुछ व्यूअर्स अभी की बात नहीं है कि आप अभी स्पिरिचुअल वर्ल्ड से जुड़े हो, बचपन से आपका एक अटैचमेंट रहा है भगवान से, यूनिवर्स से, जिस भी रिलीजन में आप हो ना उनसे आपका एक बचपन से अटैचमेंट रहा है। एक तरह से आपने उनके साथ अपने रिश्ते बनाए हैं, उन पर आपने भरोसा करा है। जो चीज़ें ना आपको खास बना जाती हैं, जो चीज़ें आपको ना एक अलग एनर्जी, एक अलग ऊर्जा में पहुंचा जाती हैं, तो यही सभी चीज़ें ना अब इस इंसान को भले उस वक्त पे अपने घमंड में रहने के चलते नहीं समझ में आ रही थी, ये नहीं देख पा रहे थे, देखना नहीं चाह रहे थे, लेकिन अब उन चीज़ों पर ये पर्सन भरोसा कर पा रहे हैं। रीज़न is कि ये पर्सन जब अपनी ज़िंदगी में आपको अपने आप से दूर देख रहे हैं, दूर जाते हुए पा रहे हैं ना, तो इन्हें अपनी ज़िंदगी में बहुत बड़े-बड़े ट्रांसफॉर्मेशन, बहुत बड़े-बड़े झटके दिखाई दे रहे हैं। जब तक आप थे तब तक वो झटके क्यों नहीं थे, तब तक इनकी ज़िंदगी पर ऐसा असर क्यों नहीं था? तो कुछ तो ऐसी एनर्जी थी आपकी, आप यूनिवर्स से, डिवाइन से जुड़े हुए थे, जिसके चलते आप इनकी ज़िंदगी में एक वेल विशर के तौर पर थे, जिस पर ये पर्सन ना व्यूअर्स भरोसा कर पा रहे हैं। लेकिन भरोसा इस इंसान को इतनी लेट हुआ।
अल्टीमेटली चीज़ें काफ़ी इन्होंने अपने आप से ख़त्म कर ली। यहाँ पर इस इंसान की डिक्शनरी में, इस इंसान की सोच में आप एक क्वीन, एक प्रिंस उस तरह से यहाँ पर शामिल हुए हुए हो और उसी के साथ ये पर्सन फिर से संगम करने की इच्छा अपने मन में रख रहे हैं। यहाँ पर इन्हों इन्हें ये चीज़ें शायद पता भी थी एक वक्त पे, लेकिन इनको ये लगता था कि ये फन्ने खाए हैं या ये ही आप पर कंट्रोल करके रखेंगे, इनकी आपसे हमेशा डिमांड रही, ठीक है। लेकिन ये पर्सन अंदर खाने व्यूअर्स हमेशा से जानते थे और अभी भी जान पा रहे हैं कि आप में क्या चीज़ें खास हैं या आपको क्या चीज़ें खास बनाती हैं और उन्हीं खास चीज़ों की वजह से ये पर्सन आपसे जुड़े हुए भी हैं। आप दोनों काफ़ी डिफरेंट काइंड ऑफ पर्सनालिटी थे। जितना आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ बढ़े, जितना आप की सोल प्योर थी, उतना कहीं ना कहीं इस इंसान की सोच में मुझे मेटरलिस्टिक ज़रूरतें, उसकी चाहतें, वो घमंड नज़र आ रहा है। जो बदलाव भी आया ना इस इंसान के अंदर व्यूअर्स, वो आपके साथ की वजह से। जैसे वो कहते हैं ना कि भाई अच्छे लोगों के साथ रहोगे तो अच्छे बनोगे, बुरे लोगों के साथ रहोगे तो बुरे बनोगे। तो जब आप दोनों साथ रहे तो उस दौरान अगर आपकी एनर्जी का असर इन पर पड़ा तो इनकी एनर्जी का कहीं ना कहीं आप पर भी असर पड़ा, जिसके चलते एक वक्त पे आपके अंदर भी ये घमंड आया कि ये जो पर्सन है ना, ये सिर्फ आपका है या सिर्फ आपकी है, इसे आपसे कोई नहीं छीन सकता, ठीक है, क्योंकि आपके ऊपर इनका असर चढ़ रहा था। ओवरऑल यहाँ पर जब आप दोनों अलग हुए, आप वापस अपनी एनर्जी में आए, लेकिन ये पर्सन अपनी एनर्जी में आकर इस चीज़ को रियलाइज़ कर पा रहे हैं डीप इनसाइड कि हाँ, आपके होने के बाद और आपसे दूर जाने के बाद इनकी ज़िंदगी में बहुत बड़े-बड़े ट्रांसफॉर्मेशंस आए, जिसको लेकर ये प्रिपेयर नहीं थे, जिसको लेकर इन्होंने कोई प्री प्लानिंग नहीं करी थी, बल्कि ये सभी ट्रांसफॉर्मेशंस ऐसे फील हो रहे हैं जैसे मानो कि यूनिवर्स डिवाइन ने इनके खिलाफ कोई फैसला सुना दिया, इन्हें कहीं ना कहीं यहाँ पर पूरी तरह से नकार दिया या फिर इनको, इनसे इनकी पावर को छीन लिया। ऐसी फीलिंग इस पर्सन की यहाँ पर आ रही है। ये जो प्रिंस या प्रिंसेस वाला एटीट्यूड लेकर चलते थे, उस चीज़ को लेकर एकदम ब्लैंक हुए पड़े हैं, एज कि किस चीज़ पर ये पर्सन अब घमंड फील करें, प्राउड फील करें, उस तरह का कंफ्यूजन, उस तरह की आ, सोच मुझे इस पर्सन की यहाँ पर व्यूअर्स दिखाई दे रही है। तो असर पड़ रहा है, बहुत गहरा पड़ रहा है और कहीं ना कहीं इन सब के पीछे इलेवन इलेवन पोर्टल भी रीज़न हो सकता है और इन सब के पीछे कहीं ना कहीं आपका ना अपने आप को कैद कर लेना, अपनी ऊर्जा को सीमित कर लेना, वो भी रीज़न हो सकता है। तो आप इस चीज़ को उस तरह से लेकर चलेंगे कि आपने करा है तो, और अगर नहीं करा है तो ये इलेवन इलेवन पोर्टल का असर पड़ रहा है। चलिए अब मैं आपको tarot से देखकर बताती हूँ ये सभी चीज़ें।
गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide guide कीजिए और बताइए मिस्टेक और अंडरस्टैंडिंग को लेकर मेरे व्यूअर्स के पर्सन की डीप फीलिंग्स क्या बन रही हैं। स्पिरिट गाइड गाइड कीजिए। यहाँ पे आपका hermit and two of cups की एनर्जी आई है viewers. Virgo and again water element काफ़ी स्ट्रांग में है। देखो कहीं ना कहीं इस इलेवन इलेवन पोर्टल की वजह से ये पर्सन इस चीज़ को समझ पा रहे हैं कि आप इनके क्या हो। अगर आप इनके ट्विन फ्लेम या सोलमेट भी नहीं हो तो भी इस इंसान को आप में अपना एक बेहतर सोलमेट, एक अपना बेहतर पार्टनर नज़र आ रहा है जिसको ये पर्सन भी मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं। तो इनके दिल में डीप इनसाइड ये चीज़ें हैं कि किसी तरह से ये आपको इस तरह से अट्रैक्ट करे जिससे म्यूचुअली आप दोनों के बीच में फिर से रिश्ता बंधे, क्योंकि इन्हें ये चीज़ें समझ में आ रही है ना कि आप भी अब यहाँ पर कहीं ना कहीं अपने आप को सीमित कर रहे हो, आप भी कोई दिलचस्पी, कोई इंटरेस्ट इनमें इस रिश्ते में नहीं दिखा रहे हो। तो ये इस तरह से चीज़ों को, रिश्ते को, आपको ये यहाँ पर मैनिफेस्ट कर रहे हैं। ये भी यहाँ पर याद रखिएगा इस इलेवन इलेवन पोर्टल का फ़ायदा उठा रहे हैं। फिर चाहे ये इनकी नॉलेज में हो कि इलेवन इलेवन पोर्टल क्या होता है, होता है या नहीं होता है, फिर चाहे इन्हें पता हो। भाई यूट्यूब तो ये भी देख रहे होंगे, ऐसा तो नहीं है कि यूट्यूब नहीं देख रहे होंगे या तारीखें इन्हें नहीं पता होंगी, तो डेफिनेटली यहाँ पर ये चीज़ें भी ये देख रहे हैं। उसके अलग यहाँ पर एक और चीज़ मुझे दिखाई दे रही है कि ये पर्सन इस वक्त में ना काफ़ी सोल सर्च में भी है, अपनी सोल को भी ये पर्सन जानना चाह रहे हैं, समझना चाह रहे हैं, क्योंकि इन्हें लग रहा है कि आपकी एनर्जी इनसे ज़्यादा हायर लेवल पर पहुँच गई है, इनकी क्यों नहीं पहुँची, जबकि कहीं ना कहीं एक वक्त पे तो इसी चीज़ का घमंड था ना कि ये पूर्ण है, संपूर्ण है, सब कुछ इनके पास है, तो भला फिर क्यों ये अपनी ज़िंदगी में चीज़ों को मैनिफेस्ट नहीं कर पा रहे हैं। उस तरह से ये पर्सन अपने आप को, अपनी सोल को सर्च करने में भी काफ़ी लगे हुए हैं। देखो एक चीज़ और मैं यहाँ पे आपसे कहना चाहूँगी व्यूअर्स, इनकी सोल बुरी नहीं है, लेकिन इनकी कहीं ना कहीं यहाँ पर आने के बाद जो जो चाहत इन्होंने रखी थी उसने डेफिनेटली इनकी सोल को यहाँ पर मैला कर दिया। लेकिन अब ये पर्सन उस एनर्जी में है जहाँ पर ये भी सोल सर्चिंग में काफ़ी ज़्यादा लगे हुए हैं और अपने आप में इस इंसान ने अपने आप को काफ़ी ज़्यादा रख रखा है। ट्रस्ट और ट्रस्ट को लेकर व्यूअर्स के पर्सन की फीलिंग क्या है divine? Judgement and four of swords, okay. तो यहाँ पे व्यूअर्स आपका हो गया स्कॉर्पियो एंड आपका लिब्रा, तो हो सकता है मेरे व्यूअर्स कुछ इस तरह से यहाँ पर कपल हो। देखो इन्हें ना अभी तक कहीं ना कहीं जितना ये ब्रेकअप, ये सेपरेशन, ये अलगाव इतना डिस्टर्ब नहीं कर रहा था जितना आपको कर रहा था। आपको तब तक कर रहा था जब तक आपने अपनी सोल को अपनी यूनिवर्स, अपने डिवाइन या अपने लाइफ पर्पस की तरफ नहीं भेजा, तब तक कहीं ना कहीं आपको भी इन चीज़ों से प्रॉब्लम हो रही थी।
लेकिन जैसे ही आपने अपने आप को यहाँ पर यूनिवर्स से, डिवाइन से जोड़ना शुरू करा या इनकी एनर्जी से अपने आप को आपने दूर करना, समेटना शुरू करा, वैसे ही यहाँ पर वो सभी चीज़ों का असर, यानी कि इन बुरे कर्मों का असर जो आप पर भी पड़ रहा था, वो इनके ऊपर लौटना शुरू हो गया। इस ब्रेकअप से, अलगाव से, सेपरेशन से प्रॉब्लम इस, इस पर्सन को अब होने लगी। कल तक आपके साथ इसीलिए ज़्यादा समस्या हो रही थी क्योंकि आप इनकी एनर्जीज को अपने ऊपर ले रहे थे, इनके बुरे कर्मों का असर आप अपने ऊपर ले रहे थे। लेकिन अब जैसे ही आपने अपनी एनर्जी को भगवान से, यूनिवर्स से, अपनी ईस्ट से जोड़ना शुरू कर दिया, वो चीज़ें इनके ऊपर लौट कर आ रही हैं। और यही चीज़ें इस इंसान को इस चीज़ पर भरोसा करा रही हैं कि हाँ, आप एक प्योर सोल हो, आपकी सोल डिवाइन से, यूनिवर्स से हमेशा जुड़ी हुई है। इनके चक्कर में, इनके बहकावे में आने के चक्कर में आपने अल्टीमेटली अपनी सोल को इनके साथ मैला कर दिया। अब आपको ये पर्सन इस वे में देख रहे हैं जैसे मानो आपका पुनर्जन्म हुआ है या फिर आपने अपनी सोल को पहचान लिया, और उसी रीज़न के चलते यहाँ पर अगर जजमेंट यूनिवर्स डिवाइन सुना रही है तो आप भी अब इस इंसान को जज करने में कोई कसर, कोई कमी नहीं बरत रहे हो। ये सभी चीज़ें इस इंसान को इस पल में डीप इनसाइड व्यूअर्स दीमक की तरह चाटती जा रही हैं, खोखला करती जा रही हैं, सोने नहीं दे रही हैं, बेचैन करती जा रही हैं। ये मुझे इनकी एनर्जी यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। क्वीन और इंटीग्रेशंस को क्लैरिफाई कीजिए और बताइए। इस मामले में मेरे व्यूअर्स के पर्सन की फीलिंग्स को बताइए। स्प्रेड गाइड डिवाइन, मुझे गाइड कीजिए क्या बन रहा है। यहाँ पे क्वीन ऑफ वैंड्स एंड आपका सिक्स ऑफ सोर्ड्स है। एरीज, लियो एंड सजिटेरियस, मेष, सिंह एंड धनु राशि एंड आपका एयर एलिमेंट है। जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि। इस वक्त में ये पर्सन अपने आप को जितना कमज़ोर, जितना कम हिम्मत वाले पा रहे हैं, उतना ज़्यादा ये पर्सन आपको हिम्मत रखने वाले, करेजियस, कॉन्फिडेंट, इंडिपेंडेंट, फोकस्ड ऐसा पर्सन बनते हुए पा रहे हैं। मतलब ये पर्सन इस वक्त में व्यूअर्स अपने आप को रोक नहीं पा रहे आप ही से तुलना करने में, और जितनी ज़्यादा ये आपसे अपनी तुलना कर रहे हैं उतना ज़्यादा ये पर्सन अपने आप को हाई लेवल पर नहीं देख रहे, जितना ये पर्सन आपको अपने आप से ऊंचा उठते हुए, आगे बढ़ते हुए पा रहे हैं। तो वो मुझे इनकी फीलिंग यहाँ पर बनती हुई दिख रही है। इन्हें लग रहा है कि अभी आपको रोक नहीं पाएंगे, ये आपको तब रोक नहीं पाए, इसी रीज़न के चलते अब भी ये आपको रोक नहीं पाएंगे। वो फीलिंग इस इंसान को काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही है। मतलब इस इंसान को सबसे ज़्यादा जो अंदर ही अंदर बात खाई जा रही है वो ये कि आप कैसे मूव ऑन कर रहे हो, आप कैसे सुकून से बैठे हो, आप कैसे यहाँ पर हिम्मत बटोरे बैठे हो, क्योंकि वो सभी चीज़ें इनसे नहीं हो पा रही हैं। ये सभी चीज़ें इनको करने में जितनी ज़्यादा दिक्कत, समस्या पैदा होती हुई फील हो रही है व्यूअर्स, उतना ज़्यादा ये पर्सन यहाँ पर कहीं ना कहीं छटपटा रहे हैं। एक छटपटाहट इनकी है, या यूँ कहो तो जितना ज़्यादा ये पर्सन आपको आगे बढ़ते हुए देख रहे हैं, उतना ज़्यादा इन्हें वो फ़र्क समझ में आ रहा है, जिस फ़र्क को ना आप समझ पाए ना आप समझना चाहते थे। प्यार में होने के चलते ये समझ पा रहे थे, लेकिन ये कभी भी उस विषय पर बात नहीं करना चाह रहे थे। तो वो चीज़ें अब इनके साथ यहाँ पर हो रही हैं। अभी भी बात क्या कर रहे हैं, उस विषय को अपने अंदर ही अंदर आटे की तरह मथते जा रहे हैं, गूंथते जा रहे हैं। वो मुझे एनर्जी इनकी दिखी है। जज और ट्रांसफॉर्मेशंस को लेकर व्यूअर्स के पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या हैं, डीप इनसाइड क्या इनके मन में, इनके दिल में चल रहा है, डिवाइन मुझे गाइड कीजिए और बताइए, स्पिरिट गाइड गाइड कीजिए। Ace of cups and the lovers की एनर्जी आई है भाई। भाई प्यार उमड़ रहा है इस पर्सन के दिल में, इस इंसान के दिल में एक नई शुरुआत की इच्छाएं आपके साथ, ट्विन फ्लेम सोलमेट दोनों ही एनर्जीज हैं। यानी कि अब इस इंसान को अब अपनी ज़िंदगी में जो बदलाव आएगा, आ सकता है, वो आपके साथ एक नई शुरुआत के वे में उस रास्ते पर चलकर ही नज़र आ रहा है। अब इसके पीछे अगेन मैं वही कहूँगी भाई इलेवन इलेवन जो है पोर्टल यहाँ पे काम कर रहा है, कुछ भी आप बोलो, लेकिन वो पोर्टल यहाँ पर डेफिनेटली काम कर रहा है। इसी रीज़न के चलते जो इंसान कल तक मैं ही मैं का पहाड़ा पढ़ता था या पढ़ती थी, वो इंसान यहाँ पर कहीं ना कहीं अब आपके साथ अपनी ज़िंदगी में एक बेहतर ट्रांसफॉर्मेशन देख पा रहा है या देख पा रही है। ठीक है, सो वो कहते हैं ना कि भाई देखो, अगर भले अभी तक इनके दिन थे, इनकी सोच थी, तो अब यहाँ पर इस इंसान को आपके दिन बदलते हुए और अपने दिन बुरे नजर आ रहे हैं। जज ये पर्सन अभी भी कर रहे हैं, लेकिन अब यहाँ पर जो जज करा जा रहा है उसमें ही अपने आप को काफ़ी छोटा और आपको काफ़ी ऊंचा और अपने आप से सुपीरियर ये पर्सन पा रहे हैं। प्रिंस और नो थिंकिंगनेस को लेकर व्यूअर्स के पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या बनी हुई हैं, डीप फीलिंग्स व्यूअर्स के पर्सन की प्रिंस और नो थिंकिंगनेस को लेकर क्या बन रही हैं, स्पिरिट गाइड गाइड कीजिए, बताइए। Ace of swords and the chariot. मुझे ऐसे चांसेस दिख रहे हैं एक वक्त पे ना इन्हें ये चीज़ें तक कहीं ना कहीं घमंडी स्वभाव की कैटेगरी में पहुंचा रही थी कि इस रिश्ते में एफर्ट्स आप नहीं ये कर रहे हैं, आपने कुछ ऐसा कुछ खास इस रिश्ते के लिए नहीं करा या इतने एफर्ट्स जितने इस रिश्ते में डले वो इन्होंने डाले, आपने नहीं डाले। वो सभी चीज़ों को लेकर भी ये पर्सन मेंटली क्लियर हो रहे हैं। भले उस चीज़ को ये पर्सन कह नहीं रहे हैं, लेकिन यहाँ पर वही चीज़ है ना, अपना दिल अपना मन तो ये चीज़ें समझ पा रहे हैं ना कि हाँ यहाँ पर इस रिश्ते में अगर मूवमेंट्स आए, प्रोग्रेस आई, या इस रिश्ते को लेकर अगर कोई डिटर्मिनेट था तो वो आप थे। वो सभी चीज़ें अब आपके पार्टनर को यहाँ पर ब्लैंक कर रही है, यानी कि खुद की क्लैरिटी इस इंसान को पूरी तरह से कोरा कागज़ बनाकर छोड़ रही है। कोई वजूद, कोई अस्तित्व नहीं बचा, ऐसा फील इन्हें यहाँ पर हो रहा है।
ठीक है, अब मैं पहले आपको यही बताने जा रही हूँ व्यूअर्स कि आपको आज के दिन क्या करना है। विश जो आप चाहते हो वो करना है, अपने स्टेटमेंट से आपको नहीं मुकरना है। यानी कि आज के दिन जो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, एक एक विश करके आप लेकर चलो तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। या अगर आप एक साथ दो या तीन विश लेकर चल रहे हो तो ध्यान रखिएगा उन दो या तीन विशेज़ में कोई भी चेंजेस नहीं होने चाहिए। जो आज की तारीख में लिख रहे हो वही स्टेटमेंट आपको ग्यारह ग्यारह पर यूज़ करना है आज भी और डेली डेली ग्यारह ग्यारह वाला ये आपको रूल यहाँ पर अपनाना है। तो मैं आपको वाटर टेक्निक बताने जा रही हूँ व्यूअर्स। देखिएगा यहाँ पे आपको क्या करना है। बेसिकली आपको एक कांच का ग्लास लेना है। अभी मैं आपके लिए यहाँ पर ये ग्लास लेकर आई हूँ। तो आपको एक कांच का ग्लास ले लेना है। उस कांच के ग्लास में आपको पानी डाल देना है। आज ग्यारह ग्यारह बजे से पहले ये सभी चीज़ें आप कर लीजिएगा और ग्यारह ग्यारह पर आप इसको मैनिफेस्ट कीजिएगा। तो एक कांच का ग्लास लेकर उसमें आप पानी इतना रखिएगा जितना आप पी पाएँ। उस पर आपको एक चिट बनाकर रखनी है और उस चिट को आपको इतना ऐसे एक पेपर जिस पे लाइनें ना हो वही पेपर आप यूज़ कीजिएगा, ठीक है। और उस पेपर पर आपको रेड पेन से या रेड मार्कर से अपनी विश लिखनी है। जो भी आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, सपोज आप रीयूनियन चाहते हैं तो रीयूनियन और किसके साथ चाहते हैं उसका नेम यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा, उसका नेम पूरा नेम यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा, सम वन, ठीक है, रीयूनियन और ये है समवन, या फिर आप रिकंसिलेशन प्लस समवन, उसका पूरा नाम, उसका फर्स्ट नेम और उसका लास्ट नेम, ऐसे करके आपको इस चिट को यहाँ पर ऐसे चिपका देना है और यहाँ पे सेलो टेप लगा दीजिएगा और पानी आप इसमें उतना ही भरिएगा जितना आप पी पाएँ। फिर उसके बाद आपको अपनी विश को फिर से बोलना है, उस पर्सन के साथ जो भी आपने ब्यूटीफुल मोमेंट्स स्पेंड करे हैं उन्हें अपने मन ही मन में आपको विजुअलाइज करना है, सोचना है, क्योंकि आप उन्हें भी आगे देखना चाह रहे हैं और उसमें साथ में आपको इस तरह से विजुअलाइज करना है कि आप यहाँ पर एक दूसरे के साथ हो, एक दूसरे के साथ खुश हो, एक दूसरे के हाथ में हाथ लेकर एक दूसरे पर भरोसा कर पा रहे हो, केयर कर पा रहे हो। इन सभी चीज़ों को कम से कम आपको पाँच मिनट अपने मन में विजुअलाइज करना है, यानी कि आपको इसे अपने मन में इमेजिन करना है। इमेजिनेशन से एक पिक्चर जैसे होती है ना मूवी, उस तरह से आपको मन में चलाना है। जो आज आप पिक्चर चला रहे हो अपने मन में, पाँच मिनट की आपकी पिक्चर है, ज़्यादा लंबे समय तक चलती है तो और बढ़िया है, आप उतना अच्छा मैनिफेस्ट कर पाओगे। पाँच मिनट से कम आपको नहीं करना है। उसके बाद उस पानी में आपको फूंक मारनी है, वन टू थ्री फूंक मारनी है एंड then आपको पूरा पानी पी जाना है, एक ड्रॉप भी आपको पानी की नहीं छोड़नी है।
फिर उस चिट को आपको निकाल लेना है, उस चिट को आपको ऐसे करके फोल्ड करना है अपनी साइड, मेरी साइड, जैसे मैं ये मेरी चिट है मैं ऐसे करके फिर मैं ऐसे अपनी साइड फोल्ड करूँगी, फिर वन मोर टाइम मैं इसको ऐसा फोल्ड करूँगी और इस चिट को आज मैं अपने पिलो के नीचे रखकर सो जाऊँगी। तो आपको क्या करना है, इस चिट को, इस जो आपने बनाई है उसे अपने पिलो के नीचे रखकर आपको सो जाना है। फिर उसके बाद नेक्स्ट डे इलेवन इलेवन रात को आपको उस चिट को निकाल कर फिर से मैनिफेस्ट करना है। जैसे आपने आज के दिन करा है वैसे आप डेली कीजिएगा। जिन लोगों का आज का दिन मिस हो जाता है तो आप कल से ये स्टार्ट कर दीजिएगा। ये नवंबर मंथ पूरा आप करिएगा। डेफिनेटली फॉर श्योर अगर आप पूरे अच्छे इंटेंशंस के साथ करेंगे तो ये ज़रूर से वर्क करेगा। और अंत में जाकर जब आपका 21 डेज हो जाए तो चीज़ों को let go करना होता है, यानी कि आपने मैनिफेस्ट कर लिया एंड आपने यूनिवर्स को thank you बोल दिया कि thank you universe, thank you universe, thank you universe, आपने मेरी विश फुलफिल करी है एंड आपको उसको बर्न कर देना है, ठीक है। बर्न करके आपको उसकी एशेस को हाथ में ऐसे मसल कर फूक मार देना है, ब्लो कर देना है। यूनिवर्स डिवाइन को आपने अपना मैसेज फॉरवर्ड कर दिया, मैनिफेस्ट करके let go कर दिया एंड that's it. इतने वक्त तक आपको बिल्कुल अपने मन को पॉजिटिव बनाए रखना है, नेगेटिव बिल्कुल नहीं होना है, गुस्सा कम करना है, क्योंकि बिल्कुल कहूँगी ख़त्म करना है वो आपके लिए पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो ये सभी चीज़ों को करोगे, कोई शिद्दत से चीज़ मांगते हैं, कहते हैं ना शिद्दत से जो मांगो वो मिलता है, तो वो शिद्दत आपको अपनी इस मैनिफेस्टेशन में दिखानी होगी, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। तो कौन-कौन करने वाला है जल्दी से जाकर मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा व्यूअर्स कि कौन-कौन करने जा रहे हैं। और अपना जो भी आप कर पाते हैं, करते हैं इस चीज़ को 21 डेज बाद मुझे ज़रूर से बताइएगा आपने कंप्लीट करा एंड आपकी विश फुलफिल होती है तब भी ज़रूर से मुझे बताइएगा। चलिए अब मैं यहाँ पर देखती हूँ इस एनर्जी, इस स्टेट ऑफ माइंड के साथ ये पर्सन आपको कहना क्या चाह रहे हैं, आपसे कहना क्या चाह रहे हैं जो ऑब्वियसली नहीं कह पा रहे हैं ये पर्सन। गाइड कीजिए और बताइए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, guide कीजिए और बताइए। I can't move on from you. तो मैंने आपको बोला ना मूव ऑन नहीं करा जा रहा, ये शुरू में जो मूव ऑन मूव ऑन का पहाड़ा पड़ा जा रहा था ना, वो इसीलिए ताकि आपके मन में डर डाला जाए या आप कहीं ना कहीं अपने आप को समझ ना पाओ। I kept the text, आपके मैसेजेस रख रखे हैं जिसे ये पर्सन पढ़ भी रहे हैं। I know you won't feel the same, ये पर्सन इस चीज़ को जान पा रहे हैं कि आप इनके जैसा फील अब नहीं कर पा रहे हो। ये भी मैंने आपको बोला ना, आपका अपना एनर्जी को खींच लेना। My heart belongs to you कहना चाह रहे हैं मेरा दिल तुमसे जुड़ा हुआ है, तुमसे जुड़ रहा है। And I don't want to be reminded of you. लेकिन ये कहीं ना कहीं जितना चीज़ें क्लियर हो रही हैं, जितना यहाँ पर इन्हें समझ में आ रहा है इनका ईगो का ऐसी का तैसी हो गया है, वैसा ही ये पर्सन इस चीज़ को अपने आप को कन्विंस कर रहे हैं। और ये कहना चाह रहे हैं शायद इसलिए भी कि आप इनसे कहीं अच्छे इंसान को डिज़र्व करते हो। तो बेसिकली यहाँ पर ना क्या हो रहा है यहाँ पर? ये हो रहा है कि कल तक अपने आप को किंग या क्वीन समझने वाले इंसान को जब ये समझ में आया कि सामने वाला भी या सामने वाली भी सेम उनके जैसे है, उनसे बल्कि सुपीरियर ही है, तो वो यहाँ पर कहीं ना कहीं ये बात कर रहा है या कर रही है। तो वो मुझे एनर्जी मेन यहाँ पर दिखी है। आपकी इसके पीछे क्या राय है, आप क्या सोचते हो इस बारे में, तो ये ज़रूर से आप मुझे बताइएगा व्यूअर्स, ठीक है। बाकी का गाइडेंस मैंने बताई, आज का आपको मैनिफेस्टेशंस का टेक्निक बताया। आई होप काफ़ी चीज़ें एक रीडिंग में कवर अप कर पाई हूँ, आपको मैं थोड़ी बहुत जानकारी दे पाई हूँ, कनेक्ट कर पाई, लेकिन स्टिल अभी तक यूनिवर्स को, डिवाइन को ग्रेटिट्यूड नहीं दिया तो ज़रूर से दीजिएगा। 21 दिन तक ग्रेटिट्यूड ज़रूर से देना है, बिल्कुल भी कमी नहीं बरतनी है इस चीज़ में, ठीक है। तो ग्रेटिट्यूड ज़रूर से दीजिएगा। आज के लिए, अभी के लिए मैं आप सभी लोगों से लेती हूँ विदा। सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब ज़रूर से करके जाइएगा। बाकी का मिलती हूँ नेक्स्ट रीडिंग में। Okay, bye bye.